दोस्तों, जैसा कि आप जानते हैं, बिहार में 1 अप्रैल 2020 से लागू किए गए नए टैरिफ में Excess Demand Charge चार्ज करने का तरीका बदल दिया गया है। नया नियम के अनुसार जो भी एक्सेस डिमांड का जो पेनल्टी चार्ज किया जा रहा है वो काफ़ी अधिक बढ़ के आ रहा है। यानी कि अगर आपका लोड जितने किलोवाट का है, अगर उससे आप अधिक कंज्यूम कर रहे हैं तो आपका Excess Demand Charge जो भी उस बढ़े हुए लोड का पेनल्टी होगा वो काफ़ी अधिक बढ़ के आने वाला है। दोस्तों, ये पेनल्टी कितना लगता है और इसे कैसे कैलकुलेट किया जाता है, इसके ऊपर मैं एक पहले ही वीडियो बना चुका हूँ, जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूँ, आप चाहें तो वहाँ से देख सकते हैं। दोस्तों, इस पेनल्टी से बचने का एक ही उपाय है कि अगर आपका घर का एक्चुअल लोड आपके कनेक्शन के लोड से अधिक है तो आप अपने कनेक्शन का लोड बढ़ा लें, जिसे आप अपने घर बैठे ही सुविधा ऐप के थ्रू बढ़ा सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो हम लोग इसी बारे में बात करने वाले हैं कि सुविधा ऐप की मदद से आप अपने घर का या फिर अपने कनेक्शन का लोड किस प्रकार बढ़ा सकते हैं। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित, आप देख रहे हैं Zaroori Baatein. चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर में जाना है और वहाँ पे सुविधा ऐप इंस्टॉल करना है। आप सुविधा ऐप इंस्टॉल कर लीजिए, मैं पहले से इंस्टॉल कर रखा हूँ तो मुझे ये ओपन करने का ऑप्शन आ रहा है, मैं इसको ओपन करता हूँ। तो इस तरह का कुछ सुविधा ऐप ओपन होगा। दोस्तों, इसमें देखिए बहुत सारे ऑप्शन आपको मिल रहे हैं। तो आपको ये जो लोड घटाने और बढ़ाने हेतु आवेदन का ऑप्शन है, इसमें जाना है। और आपको यहाँ पे देखिए आपको सी ए नंबर डालने का ऑप्शन मिल रहा है। आपका जो भी कंज्यूमर आईडी या सी ए नंबर है उसको यहाँ पे इंटर करना है। मैं अपना सी ए नंबर डालता हूँ यहाँ पे। अब सी ए नंबर इंटर करने के बाद से आपको नीचे एक ऑप्शन है फेच डिटेल, इसको क्लिक करने पे आपका जो भी कनेक्शन का डिटेल है वो आ जाएगा। हम लोग फेच डिटेल पे क्लिक करके देखते हैं। आप यहाँ से चेक कर सकते हैं कि जो भी नाम आया है वो आप ही का है कि नहीं। ये कनेक्शन अगर आप कोई कंज्यूमर आईडी में एक मिस्टेक करे गलत डाल देंगे तो आपका डिटेल नहीं दिखा के किसी और का डिटेल दिखाएगा। तो आप यहाँ से वेरीफाई कर लीजिए कि आप ही का नाम आ रहा है कि नहीं। दोस्तों, अभी देखिए आप आ, जैसे मैंने डाला इसमें मेरा ड्यूज दिखा रहा है कि सेवेंटी फोर रुपीज़ का ड्यूज है। जब तक मैं इसको पे नहीं करूँगा मैं लोड के लिए अप्लाई नहीं कर सकता हूँ, लोड बढ़ा नहीं सकता हूँ। तो सबसे पहले हमको ये बिल को पे कर देना है। जो भी बिल बकाया है उसे आप यहाँ से डायरेक्ट भी पे कर सकते हैं या फिर ऑनलाइन कहीं से भी कर रहे हैं तो वहाँ से भी जाके पे कर दीजिए। उसके बाद फिर यहाँ दोबारा से ओपन करके लोड बढ़ा सकते हैं। तो सबसे पहले मैं इसको बिल को पे कर देता हूँ। दोस्तों, मैं अपना बिल पे कर दिया हूँ। अब मैं दोबारा से जाता हूँ उसी ऑप्शन में, फिर से मैं अपना आईडी डालता हूँ और फिर से मैं फेच फिर से हम फेच डिटेल पे क्लिक करते हैं। दोस्तों, अभी भी यहाँ पे पे करने के लिए ऑप्शन आ रहा है क्योंकि इसमें कुछ टाइम लगता है, अपडेट होने के लिए कुछ टाइम लग सकता है। दोस्तों, यहाँ पे देखिए नोटिस में लिखा हुआ भी आ रहा है कि ट्वेंटी फोर आवर्स लग सकते हैं आपको अधिकतम ये पैसा रिफ्लेक्ट होने में कि आपका पैसा एक्सेप्ट हो गया है। तो अगर आपका यहाँ पे ड्यूज फिर भी दिखा रहा है पे करने के बाद भी, तो आप थोड़ा वेट कर लीजिए और फिर वेट करके दोबारा आप चेक करेंगे तो आपको ये पेमेंट किया हुआ मिलेगा। उसके बाद आप फिर अप्लाई कर सकते हैं लोड बढ़ाने के लिए। चलिए हम लोग भी वेट कर लेते हैं फिर दोबारा मैं चेक करके वीडियो कंटिन्यू करूँगा जब ये पेमेंट मेरा अपडेट हो जाएगा। दोस्तों, अब हम फिर दोबारा से सुविधा ऐप को ओपन कर लेते हैं और फिर से उसी ऑप्शन में जाके देखते हैं कि हमारा पेमेंट अपडेट हो गया है कि नहीं। अपना कंज्यूमर आईडी डाल लेते हैं और फेज डिटेल पे क्लिक करते हैं। दोस्तों तो दोस्तों देखिए अभी दूसरे तरह का ऑप्शन आ गया। पहला वाला ऑप्शन जो आ रहा था पे करने का, वो ऑप्शन नहीं आ रहा है। अभी आपको लोड चेंज करने के लिए आपका लोड डिटेल आ रहा है और लोड चेंज करने का ऑप्शन अब आ रहा है। दोस्तों इसमें एक मोबाइल नंबर आपका जो भी रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर हो गया वहाँ पे वो दिख रहा है। आप यहाँ से वेरीफाई कर सकते हैं। अगर आपका मोबाइल नंबर गलत है तो पहले आपका अपना मोबाइल नंबर चेंज करवाना होगा। अगर मोबाइल नंबर सही है तो आप यहाँ से सेंड ओटीपी पे क्लिक करिए। मैं क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए मैसेज मेरे पास एक आ गया है। अब जो भी मेरा ओटीपी है मैं वो डाल देता हूँ इसमें। यहाँ पे आपको ओटीपी डाल देना है। उसके बाद से न्यू लोड कितना है, आपको कितने किलोवाट का आप कनेक्शन चाहिए। तो मेरा पहले से दो किलोवाट का लोड था, अब मैं इसको पाँच किलोवाट करना चाहता हूँ तो ये पाँच किलोवाट मैंने कर दिया। अब देखिए उसके नीचे एक ऑप्शन है, do you want to change phase, मतलब आप अगर आपका कनेक्शन पहले से सिंगल फेज है, आप थ्री फेज करना चाहते हैं तो वो आप यहाँ से कर सकते हैं। जैसे मेरा पहले से दो किलोवाट का था और सिंगल फेज कनेक्शन था, मैं चाहूँ तो पाँच किलोवाट पे थ्री फेज भी कर सकता हूँ, लेकिन मुझे थ्री फेज की ज़रूरत नहीं है तो मैं यहाँ पे नहीं टिक कर देता हूँ। देखिए नीचे एक हेल्प के लिए दिया हुआ है कि एक से सात किलोवाट तक आप सिंगल फेज रख सकते हैं, तीन किलोवाट में आप पाँच से सत्तर किलोवाट तक कर सकते हैं। तो इसका मतलब है कि अगर पाँच किलोवाट मैं ले रहा हूँ तो आप मैं सिंगल फेज या थ्री फेज दोनों में से कोई भी ले सकता हूँ। तो अब पाँच किलोवाट डालने के बाद मुझे अब क्लिक करना है वैलिडेट पे। देखिए इसमें आपको एक कंफर्मेशन आ रहा है, load phase confirm, current load दो किलोवाट है, करंट फेज सिंगल है, नया लोड पाँच किलोवाट है, नया फेज एक किलोवाट है। तो ठीक है, मैं यही चाह रहा हूँ, मैं ओके पे क्लिक कर देता हूँ। अगर आपको इसमें कुछ चेंज करना है तो कैंसिल कर सकते हैं। ओके पे मैं क्लिक कर देता हूँ। देखिए वैलिडेशन सक्सेसफुल का एक मैसेज आपको आ गया, ओके पे क्लिक कर दीजिए। अब इसमें आप सबमिट का क्लिक करिए। वैलिडेट हमने कर लिया, अब इसको सबमिट करना है। दोस्तों एक आपको पॉपअप मैसेज आ रहा है, your form will now be submitted, you can press cancel button if you want to edit, press okay. मतलब अगर आप सही मतलब सब कुछ सही सही फिल कर ली है तो आप ओके पे क्लिक करिए, या फिर अगर आपको कुछ चेंज करना है तो कैंसिल पे क्लिक करके आप फिर चेंज कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे ओके पे क्लिक कर देते हैं।
तो दोस्तों देखिए ये मेरा एप्लीकेशन सबमिट हो गया। Your application has been saved successfully. तो रिक्वेस्ट नंबर इतना, ये आपको एक रिक्वेस्ट नंबर मिल गया और आपका एप्लीकेशन सबमिट हो चुका है। आपको इसका एक मैसेज भी आ गया है। दोस्तों देखिए एक मैसेज मेरे पास आ गया है जिसमें load Enhancement का रिक्वेस्ट नंबर मेरे पास आ गया है। जो सर्विस रिक्वेस्ट नंबर है वो मेरे पास आ गया है। तो अगर आप अगर इसका स्क्रीनशॉट चाहें तो स्क्रीनशॉट लेके रख सकते हैं। अगर आप स्क्रीनशॉट लेना भूल भी गए तो आपके मैसेज में भी रिक्वेस्ट नंबर आपका रहेगा। बस इतना ही करना है और आपका लोड अगले बिल में बढ़ा दिया जाएगा। ऑफिस में वो आपका रिक्वेस्ट चला गया है, ऑफिस के लोग जो भी उसको बैक एंड में काम करते हैं वो आपका लोड जो भी आपके रिक्वेस्ट है उसके अकॉर्डिंग आपका लोड और फेज बढ़ा देंगे या फिर बदल देंगे। दोस्तों उम्मीद है आपके लिए ये वीडियो काफ़ी हेल्पफुल रहेगी। अगर आपके मन में कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें और आपको ये वीडियो कैसा लगा उसके बारे में भी हमें कमेंट करके जरूर बताएं। आपने अगर हमारे इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए, क्योंकि मैं आपके लिए इस तरह के नई नई वीडियोज़ लेके आते रहता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम।